Gharelu khabar चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, कैसे हैं आप लोग, यह बताने के लिए कमेंट में जय लक्ष्मी माता जरूर लिखें। दोस्तों, आज के इस वीडियो के माध्यम से हम बहुत ही विशेष जानकारी आप लोगों के सामने पेश करेंगे। शायद ही आप लोगों ने इसे सुना होगा। मुझे यकीन है कि आपने ये बात बिल्कुल भी नहीं सुनी होगी। आज मैं बहुत फ़ायदे की बात लेकर आई हूँ, बहुत ही काम वाली बात है, जो कि आपको नरक चतुर्दशी मीन्स छोटी दिवाली के दिन करना है। जी हाँ दोस्तों, छोटी दिवाली के दिन महिलाओं को अवश्य करना चाहिए सोलह श्रृंगार। क्यों, इसके पीछे की मान्यता क्या है, इसके पीछे का राज क्या है, इसके पीछे का रहस्य क्या है, आखिर क्यों कहा गया है कि नरक चतुर्दशी मीन्स छोटी दिवाली के दिन महिलाओं को सोलह श्रृंगार करना बहुत ही शुभ फलदायी होता है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, वीडियो पसंद आएगा वीडियो को लाइक करेंगे और जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके शेयर करेंगे और बिना स्किप किए मेरा वीडियो लास्ट तक सुनेंगे, तभी आपको पता चल पाएगा कि आखिर छोटी दिवाली के दिन महिलाओं को सोलह श्रृंगार क्यों करनी चाहिए। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दीपावली से एक दिन पहले नरक चतुर्दशी मनाया जाता है। इसे नरक चौदस और छोटी दिवाली भी कहा जाता है। इस दिन भगवान कृष्ण, यमराज और बजरंगबली की पूजा करने का विधान है। मान्यता है कि इस दिन पूजा करने से मनुष्य नरक में मिलने वाली यातनाओं से बच जाता है। नरक चतुर्दशी को मुक्ति पाने वाला पर्व कहा जाता है। इस दिन भगवान श्री कृष्ण ने नरकासुर का वध किया था, इसलिए इस चतुर्दशी का नाम नरक चतुर्दशी पड़ा। इस दिन सूर्योदय से पहले उठने और स्नान करने का महत्व है। इससे मनुष्य को यमलोक का दर्शन नहीं करना पड़ता है। विष्णु और श्रीमद् भागवत पुराण के अनुसार नरकासुर नामक असुर ने अपनी शक्ति से देवी देवताओं और मानवों को परेशान कर रखा था। असुर ने संतों के साथ सोलह हजार स्त्रियों को भी बंदी बना रखा था। जब उसका अत्याचार बहुत बढ़ गया तो देवता और ऋषि मुनियों ने भगवान श्री कृष्ण की चरण में आकर कहा कि इस नरकासुर का अंत कर पृथ्वी से पाप का भार कम करें। भगवान श्री कृष्ण ने उन्हें नरकासुर से मुक्ति दिलाने का आश्वासन दिया, लेकिन नरकासुर को एक स्त्री के हाथों मरने का साप था, इसलिए भगवान श्री कृष्ण ने अपनी पत्नी सत्यभामा को सारथी बनाया और उनकी सहायता से नरकासुर का वध किया। जिस दिन नरकासुर का अंत हुआ उस दिन कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी तिथि थी। नरकासुर के वध के बाद श्री कृष्ण ने कन्याओं को बंधन से मुक्त करवाया। मुक्ति के बाद कन्याओं ने भगवान कृष्ण ने गुहार लगाई कि समाज अब उन्हें कभी स्वीकार नहीं करेगा, इसके लिए आप कोई उपाय करें, हमारा सम्मान वापस दिलवाएं। समाज में इन कन्याओं को सम्मान दिलाने के लिए समाज में इन कन्याओं को सम्मान दिलाने के लिए भगवान श्री कृष्ण ने सत्यभामा के सहयोग से सोलह हजार कन्याओं से विवाह कर लिया। सोलह हजार कन्याओं को मुक्ति और नरकासुर के वध के उपलक्ष्य में घर घर दीपदान की परंपरा शुरू हुई।
भगवान श्री कृष्ण ने इन सोलह हजार कन्याओं का उद्धार किया। इस खुशी में इस दिन महिलाएं सोलह श्रृंगार करती है। नरक चतुर्दशी को रूप चतुर्दशी भी कहते हैं। इस दिन जल में औषधि मिलाकर स्नान करने और सोलह श्रृंगार करने से रूप सौंदर्य और सौभाग्य बढ़ता है, ऐसी मान्यता है। कार्तिक मास में तेल नहीं लगाना चाहिए, फिर भी इस तिथि को नरक चतुर्दशी के दिन शरीर में तेल लगाकर स्नान करना चाहिए। संध्या के समय देवताओं का पूजन कर दीपदान करना चाहिए। नरक निवृत्ति के लिए चार बत्तियों वाला दीपक पूर्व दिशा में मुख करके घर के मुख्य द्वार पर रखना चाहिए। मंदिरों, रसोई घर, स्नान घर, देव वृक्षों के नीचे, नदियों के किनारे, चार दीवारी, बगीचे, गौशाला आदि स्थान पर दीपक जलाना चाहिए। विधि विधान से पूजा करने वाले सभी पापों से मुक्त होकर स्वर्ग को प्राप्त होते हैं। तो जी हाँ दोस्तों, आप इस तरह से छोटी दिवाली मनाइए और छोटी दिवाली का लाभ प्राप्त कीजिए, माँ लक्ष्मी की कृपा प्राप्त कीजिए। तो दोस्तों, आज की वीडियो कैसी लगी कमेंट करके बताएंगे। वीडियो पसंद आया हो वीडियो को लाइक करेंगे, शेयर करेंगे और चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। Thanks.